दोस्तों दिल्ली कैपिटल की जीत से हुआ मुंबई इंडियंस का सबसे बड़ा फायदा। तो क्या है खबर की पूरी जानकारी, किस तरीके से दिल्ली के जीतने से मुंबई इंडियंस को फायदा मिल गया है, बताएंगे इस वीडियो में। अगर आप भी हैं मुंबई इंडियंस के फैन तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आईपीएल 2023 में हमें हर दिन मुकाबले में रोमांच देखने को मिलता है, क्योंकि 10 टीमें अभी भी पूरी तरीके से प्लेऑफ में एंट्री मारने के लिए तैयार हैं। एक भी टीम अगर एक भी मुकाबला हारती है तो उससे पॉइंट्स टेबल में बड़ा उलटफेर हो जाता है और 4 जो टीमें प्लेऑफ्स में जाएंगी उन पर भी बहुत बड़ा असर पड़ता है। ऐसा ही एक मुकाबला खेला गया दोस्तों दिल्ली कैपिटल्स वर्सेस पंजाब किंग्स के बीच। यह मुकाबला आईपीएल का 64वां मुकाबला था और धर्मशाला में खेला जा रहा था। इस मुकाबले में यहां पर दोस्तों पंजाब किंग्स की टीम ने यहां पर दोस्तों दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ 15 रनों से शिकस्त झेली। दरअसल दिल्ली कैपिटल्स ने पहले बल्लेबाजी करते हुए निर्धारित 20 ओवरों में 213 रन बना डाले। उसके जवाब में पंजाब किंग्स जब बल्लेबाजी करने उतरी तो 15 रनों से मुकाबला हार गई। पंजाब के लिए हार बहुत बुरी थी, क्योंकि दोस्तों ये हार मुंबई के लिए काफी अच्छी हुई। दरअसल दोस्तों टॉप 4 में मुंबई बनी हुई है। टॉप 4 में इसलिए बनी हुई क्योंकि उसने 13 में से 7 मुकाबले जीते हैं और अगर पंजाब किंग्स अपना ये मुकाबला जीत जाती है दिल्ली कैपिटल्स वाला, तो दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ जीत के बाद पंजाब किंग्स के भी 13 में से 7 विन हो जाते और उसके भी 14 पॉइंट हो जाते, जिससे अगर नेट रन रेट इनका बेहतर होता और निश्चित तौर पर बेहतर हो जाता अगर मुकाबला जीत जाती तो मुंबई यहां पर दोस्तों 5वें स्थान पर खिसक जाती और पंजाब किंग्स चौथे स्थान पर आ जाती। इसी वजह से दिल्ली कैपिटल्स का जीतना पंजाब के खिलाफ एक बहुत अच्छी खबर है मुंबई इंडियंस की टीम के लिए। अब आपकी इस पर क्या राय है, क्या मुंबई का प्लेऑफ में जाना अच्छा है? comment करके अपनी राय जरूर दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।